उत्तर भारत समेत देश भर के इन राज्यों में बारिश के आसार हैं। एक के बाद एक पश्चिमी विक्षोभ पहाड़ी राज्यों पर देंगे भारी बर्फबारी और बारिश। अगले 24 से 36 घंटों के दौरान एक तीव्र पश्चिमी विक्षोभ के जम्मू कश्मीर पहुँचने की उम्मीद है। यह 8 से 10 जनवरी के बीच गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, जम्मू और कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश के साथ मध्यम बर्फबारी देगा। उत्तराखंड के इलाकों में भी बारिश और बर्फबारी हो सकती है। जल्दी ही एक और पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमालय तक पहुँच जाएगा, जबकि दूसरा पश्चिमी विक्षोभ अधिक तीव्र गति वाला होगा और 12 से 13 जनवरी के बीच हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भारी बर्फबारी दे सकता है। पश्चिमी विक्षोभ गुजरने के बाद पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र से बर्फीली ठंडी हवाएँ उत्तर पश्चिमी और मध्य भारत में चलेंगी, जिससे कि तापमान में भारी गिरावट आएगी। राजस्थान राज्य में सर्दी का कहर जारी है। आज भी शीतलहर व पाले का अलर्ट। प्रदेश में अभी भी दो दिन और जारी रहेगा सर्दी का प्रकोप। अलवर, झुंझुनू, सीकर व चूरू ज़िले में अति घने कोहरे व शीतलहर के साथ शीत दिन व पाला पड़ने का ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया है। अगले 24 से 36 घंटों के दौरान बदलेगा मौसम का मिजाज। एक ताजा पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने से हिमालयी क्षेत्र में बरसात व बर्फबारी के साथ उत्तर पश्चिमी राजस्थान राज्य के गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू आसपास के क्षेत्रों में आंशिक बादलवाही छाए रहने और कुछ इलाकों में बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। इसी समय तापमान में बढ़त के साथ सर्दी का असर कुछ कम होने के भी आसार होंगे। गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और जम्मू कश्मीर के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश और हिमपात देखने को मिलेगा। 8 जनवरी से इन राज्यों में बारिश की तीव्रता और फैलाव बढ़ेगा और हिमाचल प्रदेश राज्य में भी हिमपात होगा। पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में शीतलहर की स्थिति जारी रहेगी। वहीं राजस्थान, हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों में शीतलहर देखने को मिल सकती है। उत्तर और पूर्वी राजस्थान और मध्य प्रदेश के उत्तरी भागों में मध्यम से घना कोहरा भी छाया रहे। पंजाब से लेकर बिहार, हरियाणा, दिल्ली और उत्तर प्रदेश में गंगा के मैदानी इलाकों में कुछ स्थानों पर घना कोहरा छाया रह सकता। बिहार राज्य में मंगलवार से तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। हालाँकि सात जनवरी तक बेतिया, मोतिहारी, गोपालगंज, छपरा, शिवहर, मुजफ्फरपुर, सिवान, पटना, सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर, मधुबनी, हाजीपुर में लोगों को ठंड से बचाव के लिए सावधानी बरतने की अपील भी की गई है। उत्तर प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का असर यूपी के जिलों में पहाड़ों से आ रही उत्तरी बर्फीली हवा और नमी के साथ पश्चिमी विक्षोभ का असर यूपी के जिलों में देखने को मिल रहा है। यूपी के एनसीआर जिलों में लोग ठंड से कांप रहे हैं। अभी कुछ दिनों तक शीतलहर की स्थिति में सुधार होने की संभावना नज़र नहीं आ रही। मध्य प्रदेश राज्य में भी पश्चिमी विक्षोभ के चलते सात और आठ जनवरी को राज्य में छाए रह सकते हैं बादल। कुछ इलाकों में बूंदाबांदी के भी आसार। मौसम से जुड़ी जानकारी सही और सटीक लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।